नोट बंदी से रिजर्ब बैंक पर पड़ेगा 24,000 करोड का अतिरिक्त भार। नोट बंदी के बाद काले धन को बैंकों में जमा होने से रोकने में आसपलता के चलते अब रिजर्ब बैंक को अतिरिक्त व्याज के रूप में इसका खाम्याजा उठाना होगा। लोगों की तिजोरियों में बंद नगदी अब बैंकों में जमा हो गई है जिस पर उन्हें ब्याज भी मिलेगा। आरबी आई के पूर्फ गवन्नर रगुराम राजन ने यह दिल्ली में अपनी पुस्तक के विमोचन से जुड़ी एक कारिक्रम में यह गावा किया। हाली में उन्होंने भारतिया अर्थववेस्ता तथा रिजर्फ बैंक के रूप में अपने अनुभावों पर आधारित एक पुस्तक आईडू लिखी है। मानत जाता ही UPA सरकार के समय गवन्नर बने रगुराम राजन के मोदी सरकार से भिविन मदो पर अंतिम समय में घहरे मतबेद हो गए थे। उन्होंने मोदी सरकार द्वारा 500 तथा 1000 रुपे के नोटों को बंद करने के फैंसले का जिकर करते हुए कहा कि रिजर्फ बैंक के आकड़ों के अनुसार नोट बंदी के बाद निन्यान में 30 बड़े नोट बैंकों में बापस आ गए हैं। इसका मतलब है कि कालाधन लखने वाले इस फैंसले का फाइदा उठाते हुए अपना सारा पैसा बैंकों में जमा करके सफेद कर लिया है। कालाधन बैंकों में जमा हो जाने के बाद हर साल इस पैसे पर बैंकों को 24,000 करोड ब्याज के रूप में चुकाना होगा। नौटबंदी के समय सरकार के दावे के अनुसार फैसले का मुख्य लक्षक काले धन को खतम करना था। यह थी SMU रिपोर्ट।